स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से। हम यहाँ पे slope एंड deflection पढ़ रहे थे, उसमें एक इम्पोर्टेंट टर्म है कि strength of beam. Strength of beam होता क्या है? मान लीजिए कि कोई बीम है तो इसके स्ट्रेंथ के लिए जरूरी है कि इसमें पर्याप्त शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट सहन करने की क्षमता होनी चाहिए। इसके लिए हम शियर स्ट्रेस और बेंडिंग स्ट्रेस का लिमिटेशंस तय करते हैं और ये भी जरूरी है कि इस पे लोड लगने से क्या हो कि इसमें deflection कम से कम होना चाहिए। जब deflection कम से कम होगा तो उसकी स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। स्ट्रेंथ ज्यादा इसलिए होगी क्योंकि उसकी flexural rigidity या नमन दृढ़ता पर्याप्त होना चाहिए। नमन दृढ़ता के बारे में मैं एक और वीडियो बना चुका हूं, बट फिर भी यहाँ पे समझ लीजिए कि नमन दृढ़ता क्या होता है। आपने थ्योरी ऑफ simplebending में एक फार्मूला पढ़ा होगा कि m by I is equal to E by R, where M is bending moment, I moment of inertia, E elastic constant, R radius of curvature। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो I into E is equal to M into R होता है। ये जो I into E होता है ये होता है नमन दृढ़ता या flexural rigidity. किसी भी बीम के स्ट्रेंथ के लिए जरूरी है कि flexural rigidity means I into E की वैल्यू सफिशिएंट होना चाहिए। जितना ही ज्यादा होगा उतना ही बीम में deflection या विस्थापन या विक्षेप कम होगा। मतलब ये ज्यादा होगा तो deflection कम होगा। कोई भी डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और अपने मित्रों से शेयर करिएगा।